Hello students, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं Upasana and I welcome you all to our YouTube channel NEET Foundation for class ninth and tenth. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम दो या तीन लेक्चर्स के बाद आपसे सब्सक्रिप्शन के चार्जेस नहीं मांगते, तो आप किस चीज का वेट कर रहे हैं? आपको क्वालिटी लेक्चर्स मिल रहे हैं बिल्कुल free of cost. So do subscribe our channel, likes करिए वीडियो को अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो, और हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ भी जुड़ जाइए जिसका नाम है NEET Foundation for class ninth and tenth, because every Sunday उस टेलीग्राम चैनल के ऊपर आप लोगों को क्वेश्चन पेपर अपलोड मिलेगा for class ninth and class tenth, so that you people can assess yourself and even आपको पता चल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन पेपर्स जो है वो आपके एग्जाम में आने वाले हैं, आपके किस तरह के क्वेश्चंस जो है वो एग्जाम में सेट होते हैं। तो चलिए आइए आज के बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड बहुत सिंपल और इजी से टॉपिक के ऊपर चलते हैं, मिक्सचर्स। कल की क्लास में मैंने आपको क्या बताया था? कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि हमारे दो तरह के जो है वो कंपाउंड्स होते हैं, बेसिकली दो तरह के सब्सटेंसेस होते हैं। हमने पहले प्योर सब्सटेंसेस की बात करी थी पिछले लेक्चर्स में। पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको बताया था कि प्योर सब्सटेंसेस कौन से होते हैं, which are made up of only one type of particles। मैंने आपको क्या बताया था, प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं, जो कि सिर्फ प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं, जो कि सिर्फ वन टाइप ऑफ पार्टिकल से ही बने होते हैं। प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं, वन टाइप ऑफ पार्टिकल से ही बने होते हैं। मैंने आपको ये बात जो है वो पिछली क्लासेस में बताई है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम अपने पीरियोडिक टेबल के एलिमेंट्स के बारे में पढ़ते थे तो कॉपर कॉपर जो एलिमेंट है वो सिर्फ कॉपर के एटम से ही बना है। वाटर का अगर कंपाउंड की ही मैं बात करूं तो वाटर का जो कंपाउंड है वो सारे के सारे किससे बना है, एच टू ओ के मॉलिक्यूल से ही तो बना है। तो सारी के सारे जो मॉलिक्यूल्स हैं वो सेम है उस कंपाउंड में, सारा का सारा सिर्फ एच टू ओ ही तो है और कुछ तो नहीं है। सिमिलरली अगर मैं कार्बन डाइऑक्साइड का हमने एग्जाम्पल लिया था तो कार्बन डाइऑक्साइड में क्या है, सारी की सारी यूनिफॉर्मली सी ओ टू ही तो है, कुछ और थोड़ी है। तो ऐसे कंपाउंड जो सिर्फ एक ही टाइप के सारे के सारे सी ओ टू के पार्टिकल से ही वो कार्बन डाइऑक्साइड बनी हुई है, तो ऐसे सब्सटेंसेस जो सिर्फ एक ही टाइप के पार्टिकल से बने होते हैं उन्हें हम प्योर सब्सटेंसेस बोलते हैं। और मैंने आपको <coughs> पिछली क्लास में यह भी बताया था कि जो प्योर सब्सटेंसेस होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एलिमेंट्स, जैसे कि हमारे पीरियोडिक टेबल के elements which are made up of same type of atoms, है ना, या और दूसरे कौन से होते हैं, कंपाउंड्स।
which are made up of different types of atoms, but उन्हें हम क्यों कहते हैं कि वो हमारे प्योर सब्सटेंस है? क्योंकि वो कंपाउंड अगर वाटर का है तो उसमें सारे के सारे एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स ही हैं, कुछ और तो नहीं है, तो वो भी क्या है, प्योर है, अनटिल एंड अनलेस वाटर में हम कुछ और ऐड कर रहे हैं। सिमिलरली अगर मैं N A C L की बात ही करूं तो मेरा N A C L salt, common salt, वो भी तो अगर अकेला बैठा है प्योर ही है। क्यों? क्योंकि उसमें सारे के सारे N A C L के मॉलिक्यूल्स ही तो होंगे, कुछ और थोड़ी होगा, तो इसलिए वो प्योर सब्सटेंसेस होते हैं। सिमिलरली उसके बाद हमने कल चर्चा की थी जो इम्प्योर सब्सटेंसेस होते हैं। इम्प्योर सब्सटेंसेस क्या होते हैं बच्चों? जो एक तरह से के ज्यादा पार्टिकल से बने होते हैं, मतलब which are made up of two or more particles, जो सिर्फ सारे के सारे एक ही तरह के पार्टिकल से नहीं, दो या दो से ज्यादा पार्टिकल से बने होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? मिक्सचर्स कहते हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं? मिक्सचर्स कहते हैं। <coughs> ठीक है, मिक्सचर्स। इम्प्योर <coughs> इम्प्योर सब्सटेंसेस बच्चों क्या होते हैं? इम्प्योर सब्सटेंसेस मैंने आपको बताया था which are made up of which are made up of more than one type of particle, जो एक तरह के पार्टिकल से ज्यादा पार्टिकल से बने होते हैं, दो या दो से ज्यादा से, ठीक है, which are made up of more than one type of particles, more than one type of particles. Clear है बच्चों ये बात? यहां तक हमने ये सारी बातें कर चुके हैं। उसके बाद हमने मैंने आपको क्या कहा था कि ये जो इम्प्योर सब्सटेंसेस हैं इन्हीं को हम क्या कहते हैं? मिक्सचर्स। क्यों क्यों मिक्सचर्स कहते हैं? अब पानी है, पानी एच टू ओ प्योर है, पर मैंने उसके अंदर नमक डाल दिया। मैंने क्या किया, पानी के अंदर नमक डाल दिया। अब वो दो चीजें आपस में मिक्स हो गई, उन दो चीजों को आपस में मिक्स कर दिया तो वो प्योर थोड़ी रही, वो तो इम्प्योर हो गई। तभी हम इन इम्प्योर सब्सटेंसेस को मिक्सचर का नाम दे देते हैं, क्योंकि जब दो या दो से ज्यादा अलग अलग सब्सटेंसेस मिक्स होके ही तो जब वो इम्प्योर रह जा, प्योर नहीं रह जाएगा, इम्प्योर हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आई? मिक्सचर क्यों नाम दिया हमने इम्प्योर सब्सटेंसेस का? क्योंकि वो दो या दो से ज्यादा पार्टिकल से बने होते हैं इम्प्योर सब्सटेंसेस। जैसे कि वाटर में मैंने जब नमक घोला तो ना पानी प्योर रहा <coughs> और ना ही आपका वो नमक प्योर रहा, वो क्या बन गया, एक मिक्सचर बन गया। हमने उन दोनों चीजों को क्या कर दिया, आपस में मिक्स कर दिया। ठीक है बच्चों, तो यहां तक आपको कहानी समझ आई। प्योर सब्सटेंसेस को हम एलिमेंट्स और कंपाउंड्स में क्लासिफाई कर सकते हैं और इम्प्योर सब्सटेंसेस को हम मिक्सचर्स बोलते हैं। तो मैंने आपको लास्ट क्लास में क्या प्रॉमिस किया था कि अब नेक्स्ट क्लास में हम मिक्सचर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट क्लास में हम किसके बारे में पढ़ेंगे? मिक्सचर्स के ही बारे में पढ़ेंगे। क्यों? मिक्सचर्स के भी आगे भैया टाइप्स हैं। मिक्सचर्स जो हैं बच्चों वो दो तरह के होते हैं। मिक्सचर्स भी जो है वो दो तरह के होते हैं। एक है आपका होमोजीनियस मिक्सचर और दूसरा है आपका heterogeneous mixture. Mixtures are of two types, homogeneous mixture and heterogeneous mixture. अब इनमें क्या फर्क है? बहुत ही इतू सा फर्क है और बहुत ही इजी सा फर्क है, कोई ज्यादा मुश्किल या रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। आइए देखिए, मैंने क्या किया, मैंने ये पानी का गिलास लिया, मैंने ये पानी का गिलास लिया, उसमें बच्चों मैंने क्या किया, सॉल्ट डाल दिया। तो मैंने क्या किया, ये पानी लिया, इस पानी के अंदर मैंने क्या किया, ये नमक डाल दिया। ये ब्लू कलर का ना मेरा नमक है, आप इस बात को समझिए। मैंने इस पानी के अंदर क्या किया, नमक डाल दिया। तो अब आप ये देखिए, जब मैं हम पानी के अंदर जब नमक घोलते हैं, जब इस पानी के अंदर हम नमक घोलते हैं तो आपने भी देखा होगा कि पानी के अंदर जो सॉल्ट है वो प्रॉपरली यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। आपको ऐसा तो नहीं कहीं दिखता कि सॉल्ट जो है वो नीचे ज्यादा पड़ा हुआ है, ऊपर कम है या सेंटर में ज्यादा है। जब आपने प्रॉपरली उस सॉल्ट को मिक्स कर दिया तो वो सॉल्ट आपको अलग से कहीं पानी में नहीं दिखता ऊपर नीचे। आपको वो क्या दिख रहा है, एक सॉल्यूशन दिख रहा है, अब एक प्रॉपरली मिक्स्ड चीज दिख रही है। इसका मतलब क्या है कि वो सॉल्ट नीचे से ऊपर तक इस पूरे ग्लास में इस तरह से उसके पार्टिकल्स, वाटर के पार्टिकल्स में होमोजीनियसली मिक्स्ड हैं। क्या है? होमोजीनियसली। होमोजीनियसली मतलब यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हुए हुए हैं, जितने यहाँ उतने वहां उतने वहां। तो बेसिकली होमोजीनियस मिक्सचर क्या है कि जब आप दो चीजें मिक्स कर रहे हो, जब आप दो चीजें मिक्स कर रहे हो तो जो सॉलिड पार्टिकल आप सॉल्वेंट में डाल रहे हो, जो सॉलिड पार्टिकल जैसे कि जो सॉल्ट है, जब आप उसको लिक्विड में डाल रहे हैं तो वो सॉलिड प्रॉपरली लिक्विड में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है ऊपर से नीचे तक। ऐसा नहीं कि ऊपर ज्यादा है उसके पार्टिकल्स, नीचे कम है या बीच में ज्यादा है। उसके पार्टिकल्स पूरे इस ग्लास में ये देखिए यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हुए हुए हैं। तो ऐसे ही मिक्सचर्स को हम होमोजीनियस मिक्सचर बोलते हैं। अब आप यहाँ भी देखिए, ये ग्रीन और पर्पल की जो आपकी रेशो है वो देखिए प्रॉपरली यूनिफॉर्मली ग्रीन और पर्पल डिस्ट्रीब्यूट हुआ हुआ है। पर अगर आप आप इस फिगर को देखिए, इस फिगर पे जाने से पहले हम एग्जाम्पल एक लेते हैं। हम एग्जाम्पल लेते हैं। अब मैंने इस ग्लास में अभी भी वाटर ही लिया, मैंने इस ग्लास में अभी भी क्या लिया, वाटर ही लिया, ठीक है बच्चों। पर अब इस वाटर में ना मैंने पर अब इस वाटर में मैंने डाला क्या, इस वाटर में ना मैंने सैंड डाल दिया। क्या डाल दिया? सैंड डाला। इस वाटर में मैंने क्या डाला? सैंड डाला। अब वो सैंड देखो बच्चों, मुझे उसके पार्टिकल्स नीचे ज्यादा दिख रहे हैं, फिर बीच में थोड़े से दिख रहे हैं, ऊपर फिर दिख रहे हैं थोड़े बहुत। तो इसका मतलब जब आप नॉर्मली सैंड देखा हो, आप पानी में जब घोलते भी हो तो वो प्रॉपरली यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते उसके पार्टिकल्स पानी में, वो कहीं नीचे ज्यादा पड़ा होता है, मिट्टी जो है वो सैंड आपकी नीचे ग्लास पे आपको ज्यादा दिखेगी, थोड़े थोड़े से पार्टिकल्स आपको ऊपर दिखेंगे, कुछ थोड़े थोड़े से सेंटर में दिखेंगे। तो वो क्या है, they are not uniformly distributed in water. Uniform, वो एक प्रॉपर यूनिफॉर्म मैनर में नीचे से ऊपर तक डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुए होते। तो ऐसा ही मिक्सचर जिसमें जो हमने सॉलिड डाला है लिक्विड के अंदर, उसके पार्टिकल्स उस लिक्विड में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुए हुए, ऐसे ही मिक्सचर्स को हम हिटेरोजीनियस मिक्सचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? Heterogeneous mixture. I hope आपको यहां तक ये सारी बातें जो है वो क्लियर हो गई होंगी। ठीक है जी। तो यहाँ भी देखिए, अब आप इस फिगर को, यहाँ पे ग्रीन एक तरफ है, फिर पर्पल बीच में इकट्ठा हो गया या साइड में इकट्ठा हो गया, तो ये होमोजीनियसली जो है वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुए वो इसकी तरह। तो this type of की होमोजीनियस मिक्सचर नहीं है, कहीं ज्यादा है कहीं कम है, कहीं ज्यादा है फिर कहीं कम है। तो ऐसी टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन जो जो आपके मिक्सचर्स में होती है उन्हें हम क्या क्या कहते हैं, हिटरोजीनियस मिक्सचर बोलते हैं। पर जब आपका सॉलिड जो है वो लिक्विड में प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हुआ होता है उसे हम क्या कहते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर बोलते हैं। अब आइए इसके और एग्जांपल्स हम देखें। ये देखिए, अब जैसे ये मिल्क है, ये मिल्क है, तो मैंने मिल्क क्या कहा था आपको कि ये इम्प्योर सब्सटेंस है, उसमें एक से ज्यादा जो है वो फैट, प्रोटीन्स, वाटर सब प्रेजेंट है। तो ये मिल्क जो है उसको हमने क्या कहा था, इम्प्योर सब्सटेंस है, इसका मतलब मिक्सचर है, but it is a homogeneous mixture. ऐसा तो नहीं उसमें फैट कहीं अलग है, प्रोटीन कहीं अलग है। हाँ, आप बॉईल कर देते हो उसके बाद एक फैट की लेयर आ जाती है, that is something else. But अगर नॉर्मल आप मिल्क जो है वो ला कर गिलास में डालो, बॉइलिंग नहीं करी आपने, तो मिल्क क्या है, हमें कहीं प्रोटीन अलग से, फैट अलग से, पानी कहीं अलग से तो नहीं दिखता, हमें वो एक पूरा होमोजीनियसली डिस्ट्रीब्यूटेड मिक्सचर दिखता है, सारा का सारा एक जैसा ही दिखता है ऊपर से नीचे तक। तो milk is a example of homogeneous mixture, milk is a example of homogeneous mixture, क्योंकि जो मिल्क में जो फैट्स और प्रोटीन्स हैं वो सारे के सारे पानी के अंदर होमोजीनियसली मिक्स हुए होते हैं। सिमिलरली अगर हम एयर का एग्जांपल लें तो एयर भी हमने क्या कहा था कि वो मिक्सचर है। ऑब्वियसली एयर में इतनी सारी नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इतनी सारी गैसेस प्रेजेंट है, है ना, तो वो भी एयर क्या है, it is a homogeneous mixture of gases. वो गैसेस जो हैं वो एयर के अंदर एक यूनिफॉर्म मैनर में डिस्ट्रीब्यूट हुई होती हैं, होमोजीनियसली डिस्ट्रीब्यूट हुई होती हैं, इसीलिए एयर को भी हम क्या कहते हैं, it is a homogeneous mixture. Similarly अगर आप यहाँ देखें, अगर आप यहाँ देखें, आपने पानी के अंदर चीनी, नमक और डाई मिलाई हुई है, येलो कलर की डाई डाली हुई है इस पानी के अंदर, पर हमें उसके डिफरेंट पार्ट्स तो नहीं दिख रहे, डिफरेंट पार्ट्स तो नहीं दिख रहे, होमोजीनियसली डिस्ट्रीब्यूटेड हुए हुए दिख रहे हैं सारे पार्टिकल्स। तो ये भी क्या है, आपका एक होमोजीनियस मिक्सचर का ही एग्जाम्पल है। सिमिलरली आपने क्या किया, नींबू पानी पीने का मन किया, उसमें भी गिलास में क्या किया, वाटर डाला, सॉल्ट डाला, आपने क्या किया, शुगर डाली एंड सो ऑन, और नींबू तो ऑब्वियसली डालना ही है। तो आपका जो ये लेमनेड एज अ रिजल्ट, ये सारी चीजों का जो आपका लेमनेड बना, जो बच्चों का आपका ये लेमनेड बना, वो भी क्या है, होमोजीनियस मिक्सचर ही तो है। जब आप नींबू पानी पीते हो, हाँ कोई अनाड़ी जिसने ढंग से नहीं उसका मिक्स किया वो एक अलग बात है, पर जब वो प्रॉपरली मिक्स हुई हुई है सारी चीजें आपस में, आपके मुंह में कुछ नहीं आता, आपको दिखने में भी वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड दिखते हैं, आपको कोई भी उसका पार्टिकल अलग अलग नहीं दिखता। तो ऐसे ही मिक्सचर्स जिनमें यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन हुई होती है उसे हम क्या कहते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर कहते हैं। पर अगर आप यहाँ देखो, ये आपका डो है पिज्जा, यम्मी यम्मी, उसके ऊपर टोमेटो सॉस आपने डाली हुई है, उसके ऊपर चीज, पेपरोनीज जो भी है सब डाला हुआ है, पर हमें अलग अलग सारे सब्सटेंसेस अलग अलग से तरह से दिख रहे हैं। देखो ये यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, कोई यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। So this is also type of heterogeneous mixture only. This is a type of heterogeneous mixture, जैसे कि soil, sand and water. Similarly oil अगर आप वाटर में डालते हो तो वो भी क्या है, oil in water is also example of heterogeneous mixture only. अलग अलग लेयर्स दिखेंगे आपको पानी की और ऑयल की, प्रॉपर एक होमोजीनियस मिक्सचर नहीं दिखेगा। तो this are the homo basically types of mixtures, और बहुत इजी है। अब अगली मैं बात आपसे एक और करना चाहती हूँ इसी लेक्चर में कि मैं क्या कह रही हूँ कि मैंने जो सॉल्वेंट है, बेसिकली आपका जो लिक्विड है, मैंने आपको यही कहा ना कि जो लिक्विड में आप सॉलिड डाल रहे हो, लिक्विड में आप क्या डाल रहे हो, सॉलिड डाल रहे हो, किसके अंदर, इस लिक्विड के अंदर। तो ये बेसिकली सॉलिड जो है वो उसमें यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो, है ना, मैंने आपको यही बात बोली। बट बच्चों यहाँ पर इस चैप्टर में केमिस्ट्री की टर्म्स में हम उसको सॉलिड लिक्विड की टर्म्स में बात नहीं करते। जो चीज आपकी लार्ज क्वांटिटी में प्रेजेंट है, सपोज आपका वाटर प्रेजेंट है यहाँ पर, सपोज आपका वाटर प्रेजेंट है गिलास ग्लास में और आपने उसमें शुगर डालनी है, तो जो चीज आपकी लार्ज क्वांटिटी में प्रेजेंट होगी जिसमें आपने दूसरी चीज डिसॉल्व करनी है, उसे आप क्या कहेंगे? सॉल्वेंट कहेंगे। उसे आप क्या कहेंगे? सॉल्वेंट कहेंगे। ऐसा सब्सटेंस जिसमें दूसरी चीज आपने डिसॉल्व करनी है, आपने चीनी पानी में घोलनी है, उसमें डिसॉल्व करनी है, तो जो चीज लार्ज क्वांटिटी में प्रेजेंट है जिसमें दूसरी चीज आपने डिसॉल्व करनी है उसको आप क्या कहेंगे? सॉल्वेंट कहेंगे। और जो आप चीनी डाल रहे हैं या नमक डाल रहे हैं, जो चीज आप उसमें डिसॉल्व करवा रहे हैं, जो चीज आप उसमें डिसॉल्व करवा रहे हैं उसे आप क्या कहेंगे? सॉल्यूट कहेंगे। क्या कहेंगे? सॉल्यूट कहेंगे। क्लियर है बच्चों ये बात? तो जो आपका नमक है वहां पर, चीनी है वहां पर, वो क्या है? सॉल्यूट है, और पानी क्या है? सॉल्वेंट है। Similarly it solute can be liquid, it can be solid, it can be gas, hardly matters. जो चीज जिसमें आपने घोलना है वो आपका सॉल्वेंट है, और जो चीज आपने डिसॉल्व करनी है वो आपका सॉल्यूट है। फॉर एग्जाम्पल, अभी आपको और क्लियर हो जाएगा, अगर पानी है तो पानी आपका क्या है? सॉल्वेंट है। Obviously water is always a solvent bulk quantity में। इस पानी के अंदर अगर आपने ऑयल भी डालना है, ऑयल भी डालना है, डिसॉल्व करना है, तो वो ऑयल क्या है आपका? सॉल्यूट है। वो ऑयल अगर आपने पानी के अंदर घोलना है तो वो ऑयल भी बच्चों क्या है आपका? सॉल्यूट है। तो बेसिकली मिक्सचर्स में दो चीजें होती हैं, मिक्सचर के बेसिकली दो कंपोनेंट्स होते हैं। Mixture is of two types. देखिए रिकैप्चुलेट कीजिए, mixture is of two types, homogeneous, homogeneous and heterogeneous, and heterogeneous. ठीक है, अब कोई भी मिक्सचर है, चाहे होमोजीनियस है चाहे हेटेरोजीनियस है, उस मिक्सचर के mixture has two components, mixture has two components. कौन कौन से? जब भी दो चीजें आप आपस में घोल रहे हो, मिक्स कर रहे हो, तो उसके दो कंपोनेंट्स हैं। एक तो आपका सॉल्यूट जो कि आपने डिसॉल्व करना है, और दूसरा क्या है? सॉल्वेंट, जिसमें आपने वो सॉल्यूट को डिसॉल्व करवाना है। ठीक है, तो जैसे अगर सॉल्ट और वाटर का मिक्सचर है तो पानी क्या है? सॉल्वेंट है, जिसमें आपने सॉल्ट को डिसॉल्व करवाना है। क्लियर है ये बात? I hope आपको बच्चों मिक्सचर समझ में आ गए होंगे। होमोजीनियस, हेटेरोजीनियस मिक्सचर, और मिक्सचर में हमेशा दो कंपोनेंट्स हैं मिक्सचर के, सॉल्यूट और solvent. So this is all about today's lecture. See you in the next lecture with much more interesting facts and stories, fun learning. So see you in the next class. Bye bye. आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Do watch our channel. See you.